दोस्तों सबसे पहले आपको investments आपको अपने mobile में Google Play Store से जाकर install करना होगा अगर आप existing user है तो direct login page open होगा और आप new user है तो सबसे पहले आपको first time login करना होगा install करने के बाद जब आप app open करेंगे, open करते ही आपके साम में login ID और password का option आ जाएगा यानि यहाँ पर आपको ID और password डाल कर login करना होगा ID और password वही डाले जो आप first time login में reset किये होगे login ID पासवर्ड एंटर करने के बाद mpin एंटर करें login करते ही आपके साम में बिल्कुल इस तरिके का डाशबूर्ड ओपन होगा Thank you